नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना YouTube channel science guru Ravi में। गाइज, जैसा कि आप सभी को पता है कि भैया हमने चैप्टर स्टार्ट कर रखा है circulatory system यानी कि परिसंचरण तंत्र। तो गाइज सबसे पहले आप हेडिंग लगा लीजिए circulatory system, circulatory system परिसंचरण तंत्र। तो थोड़ा बहुत साथियों हम कल का रिवीजन कर लेते हैं कि कल हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था। लास्ट टॉपिक था साथियों हमारा, मैंने आपको बताया था कि जो परिसंचरण तंत्र होता है साथियों ये दो प्रकार का होता है। एक होता है open circulatory system यानी कि खुला परिसंचरण तंत्र, और एक होता है साथियों क्लोज्ड circulatory system यानी कि बंद परिसंचरण तंत्र। बात क्लियर है? देख लीजिए दो प्रकार का था साथियों, एक था भैया open circulatory system यानी कि खुला परिसंचरण तंत्र, और साथियों दूसरा था हमारा closed circulatory system. CS लिख रहा हूं साथियों, इसका मतलब है circulatory system यानी कि बंद परिसंचरण तंत्र। क्या होता है साथियों खुला परिसंचरण तंत्र और बंद परिसंचरण तंत्र? मैंने आपको बताया था साथियों कि ऐसा परिसंचरण तंत्र जिसमें जो ब्लड है वो ब्लड वेसल्स में घूम रहा है साथियों पैक होकर, पैक होकर के, ऐसा परिसंचरण तंत्र कहलाता है साथियों बंद परिसंचरण तंत्र। एक्चुअली में क्या होता है साथियों, हमारा जो ब्लड होता है वो इस प्रकार की छोटी छोटी सी डक्ट पाई जाती है हमारे शरीर में बहुत सारी, तो इनमें पैक होकर के घूमता रहता है। तो ऐसा परिसंचरण तंत्र साथियों जिसमें हमारा ब्लड ब्लड वेसल्स में, इन डक्ट को नाम दिया जाता है साथियों ब्लड वेसल्स, ब्लड वेसल्स हिंदी में कहा जाता है रुधिर वाहिका, यानी कि ऐसा परिसंचरण तंत्र साथियों जिसमें हमारा ब्लड यानी कि खून वो साथियों रुधिर वाहिकाओं में यानी कि ब्लड वेसल्स में पैक होकर के घूम रहा है, ऐसा परिसंचरण तंत्र को साथियों कहा जाता है बंद परिसंचरण तंत्र। इसके एग्जाम्पल मैंने लिखाए थे साथियों आपको, मैमल्स, जितने भी स्तनधारी है यानी कि माँ अपने बच्चे को दूध पिलाती है साथियों, वो सभी स्तनधारी में आते हैं, जैसे कि मनुष्य, गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा, ये सभी साथियों किसमें आते हैं भैया, स्तनधारी में आते हैं। जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं साथियों वो एग्जाम्पल है भैया डॉल्फिन स्तनधारी है, व्हेल ये स्तनधारी है साथियों। ये आपसे भैया आपके एग्जाम में एग्जाम्पल पूछे जाते हैं, एग्जाम्पल ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खुला परिसंचरण तंत्र की बात करें साथियों, मैं आपको बता दूं ऐसा परिसंचरण तंत्र जिसमें जो ब्लड होता है साथियों वो ब्लड वेसल में पैक होकर के ना घूम करके कोशिका और ऊतकों के बीच में साथियों घूमता रहता है, यानी कि खुले में घूमता रहता है कोशिका और ऊतकों के बीच में, ऐसा परिसंचरण तंत्र कहा जाता है साथियों। ऐसा परिसंचरण तंत्र को क्या कहा जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र। कल की क्लास में साथियों मैंने इसको बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था। अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लीज आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। गाइज मैं आपको बता दूं, मेरा नाम रवि है। मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता उससे अच्छा कंटेंट साथियों इस यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध कराता हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके और दूसरी बात साथियों आपको अच्छा कंटेंट मिल सके। देखिए खुला परिसंचरण तंत्र ऐसा परिसंचरण तंत्र साथियों जिसमें जो ब्लड है साथियों वो कोशिका और टिश्यू के बीच में यानी कि ऊतकों के बीच में घूम रहा है, ऐसा परिसंचरण तंत्र कहलाता है साथियों खुला परिसंचरण तंत्र। एग्जाम्पल की बात करूं साथियों तो आपने घरों में कॉकरोच देखा होगा, कभी कॉकरोच को उल्टा करके देखना साथियों तो आप उल्टा करके अच्छे से देखोगे साथियों तो उसमें जो ब्लड होता है वो साथियों नीचे से ऊपर की ओर जाता रहता है, फिर ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर, ऊपर से नीचे की ओर, कुछ इस तरीके से साथियों गमन करता रहता है। तो ऐसा परिसंचरण तंत्र साथियों जो कोशिका और ऊतकों के बीच में हो, ब्लड कोशिका और ऊतकों के बीच में घूम रहा हो, ऐसा परिसंचरण तंत्र साथियों कहलाता है खुला परिसंचरण तंत्र। एग्जाम्पल लिख लीजिए साथियों, कॉकरोच, इसे आप तिल चट्टा भी कहते हो, इसे आप तिल चट्टा भी कहते हो। एक है घोंघा, ऑक्टोपस, तितली और कीट साथियों, ये सभी बहुत अच्छे उदाहरण है साथियों भैया ओपन circulatory system के, और अक्सर आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं साथियों, वो यही पूछे जाते हैं। तो लास्ट क्लास में साथियों हमने इस टॉपिक तक बात की थी। उसके इसके बाद में साथियों हमने बात की थी कि भैया circulatory system का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को कहा जाता है एंजियोलॉजी। क्या कहा जाता है साथियों? एंजियोलॉजी कहा जाता है। और एंजियोलॉजी का साथियों जनक मैंने आपको बताया था विलियम हार्वे।
बात क्लियर है? तो इतनी बात कंप्लीट हो गई थी साथियों हमारी कल। आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं साथियों मानव हृदय के बारे में, यानी कि human heart के बारे में। साथियों इस चैप्टर में हम तीन चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं, एक ब्लड के बारे में, एक ब्लड वेसल्स के बारे में और एक साथियों human heart के बारे में। तो ब्लड वाला चैप्टर मैंने आपको बहुत डिटेल में करवा रखा है साथियों, आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चैनल पर जाकर चेकआउट भी कर सकते हैं। और ब्लड वेसल्स की रही बात साथियों, तो इसी human heart में मैं आपको ब्लड वेसल्स भी करवा दूंगा। वैसे मैंने अलग से क्लास ले रखी है साथियों ब्लड वेसल्स की, आप वहां जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं साथियों human heart यानी कि मानव हृदय। एक एक चीज गाइज आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी, ये मेरी गारंटी है। बस जुड़े रहिए, वीडियो को अंत तक देखना, तभी आप कुछ सीखने को मिलेगा आपको। क्योंकि वो कहते हैं ना साथियों कि सबर का फल मीठा होता है। गाइस टाइम तो देना पड़ेगा, तभी तो मैं अपने आप को आपके सामने एक्सप्लेन कर पाऊंगा। देखिए आप हेडिंग क्या लगाओगे, human heart यानी कि मानव हृदय। एक बात का ध्यान रखना साथियों, ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें हर एग्जाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसकी एक एक लाइन से साथियों बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन निकल कर आते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये चैप्टर को आपको बहुत डिटेल में पढ़ना है। गाइज ये चैप्टर ऐसे समझ में नहीं आता कि आपने एक क्लास देख ली फिर एक क्लास छोड़ दी उसके बाद में एक क्लास देख ली। इस चैप्टर को पूरी समझ के लिए, इस चैप्टर की पूरी समझ के लिए साथियों आपको रेगुलर होना पड़ेगा, एक एक चीज समझनी पड़ेगी साथियों, तब जाकर के साथियों आपको लास्ट एंड फाइनल मानव हृदय का कार्य समझ में आएगा, हृदय के बारे में आपको जानकारी प्राप्त होगी। जो जो क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सभी क्वेश्चन करवाने वाला हूं और आगे क्या पूछे जाने की संभावना है वो क्वेश्चन भी करवाने वाला हूं। अब तक पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन तो करवाऊंगा ही करवाऊंगा, उसके अलावा आगे जो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं साथियों आपसे आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है उन सभी क्वेश्चनों पर भी हम चर्चा करेंगे। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आता है साथियों कि मानव हृदय के बारे में अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उस शाखा को क्या कहा जाता है। जैसे कि साथियों मैंने आपको कल चैप्टर जब स्टार्ट हुआ था तो मैंने आपको बताया था साथियों कि circulatory system का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को कहा जाता है साथियों एंजियोलॉजी। क्या कहा जाता है? एंजियोलॉजी कहा जाता है। ठीक उसी तरीके से साथियों हमारे हृदय का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उस शाखा को क्या कहा जाता है? तो याद रखना साथियों उस शाखा को कहा जाता है कार्डियोलॉजी।
कार्डियोलॉजी। गाइज, कार्डियोलॉजी विज्ञान की एक ऐसा शाखा है जिसमें हम मानव हृदय के बारे में हम डिटेल में अध्ययन कर सकते हैं। ठीक इसी तरीके से साथियों आपसे बहुत सारी शाखा आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है, तो उन शाखाओं के बारे में भी आपको पता होना जरूरी है। जैसे कि साथियों अगर मैं टीथ की बात करूं, दांतों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है साथियों उस शाखा को कहा जाता है डेंटोलॉजी। क्या कहा जाता है? डेंटोलॉजी कहा जाता है। अगर साथियों मैं ब्लड की बात करूं कि भैया ब्लड का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा को क्या कहा जाता है? तो गाइस उस शाखा को कहा जाता है हीमेटोलॉजी। हीमेटोलॉजी। इसी तरीके से साथियों अगर मैं लीवर की बात करूं तो लीवर का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है साथियों उस शाखा को कहा जाता है भैया हिपेटोलॉजी। दोनों में फर्क है, ये है हिपेटो, ये है हीमेटो। इस तरीके से साथियों बहुत सारी शाखाएं हैं जिनके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। अगर आप डिटेल में एक क्लास चाहते हो साथियों कि हमें पर्सनल एक शाखा ही चाहिए कि हमारे शरीर में या biology में जितनी भी शाखाएं हैं उन सभी के बारे में साथियों हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो शाखाएं हमें एक जगह पर मिल जाए साथियों, तो मैंने भैया वीडियो बना रखी है, आप चैनल पर जाकर चेकआउट करिए, आपको जरूर मिलेगी। चलिए फिर आगे चलते हैं। इतनी बात समझ में आ गई साथियों आपको कि भैया हृदय का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उस शाखा को क्या कहा जाता है साथियों? कार्डियोलॉजी कहा जाता है। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है कि भैया जो मानव हृदय है साथियों उसके डॉक्टर को क्या कहा जाता है, या फिर जो विशेषज्ञ होता है साथियों, जो स्पेशलिस्ट होता है साथियों हृदय में, उसको क्या कहा जाता है? तो याद रखना साथियों उसके लिए जो शब्द यूज में लिया जाता है वो लिया जाता है भैया कार्डियोलॉजिस्ट। कौन सा शब्द उपयोग में लिया जाता है साथियों? कार्डियोलॉजिस्ट शब्द उपयोग में लिया जाता है। तो पहला क्वेश्चन आपको समझ में आया कि मानव हृदय का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उस शाखा को कहा जाता है साथियों कार्डियोलॉजी। और मानव हृदय के बारे में साथियों जो विशेषज्ञ होता है, मानव हृदय का जो विशेषज्ञ होता है, या मैं कहूँ कि मानव हृदय का जो डॉक्टर होता है उसे क्या कहा जाता है साथियों? कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गए। ओके, अब बात करते हैं साथियों कि भैया हमारे हृदय का आकार कैसा होता है।
तो याद रखना साथियों, हमारे हृदय का आकार होता है बंद मुट्ठी के समान। कैसा होता है भैया? बंद मुट्ठी के समान। जिस तरीके से हम बंद मुट्ठी करते हैं साथियों, ठीक सेम टू सेम आपने यूट्यूब पर वीडियो देखी होगी साथियों, हमारा हृदय का आकार कुछ इस तरीके का होता है, तो बंद मुट्ठी के समान होता है। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया हमारे हृदय का आकार कैसा होता है, तो आपका राइट आंसर होगा साथियों कि बंद मुट्ठी के समान होता है। बात क्लियर है? याद रखना साथियों, हमारा जो हृदय होता है ये एक मस्कुलर ऑर्गन है, एक मांसपेशीय अंग है, एक मस्कुलर ऑर्गन है, एक मांसपेशीय अंग है। हमारी जीभ जो होती है साथियों, आपने देखा होगा पूरी मसल्स की बनी हुई होती है, पूरी मांस की बनी हुई होती है। ठीक इसी तरीके से साथियों आपका जो हृदय होता है गाइज, वो पूरे मांस का बना होता है, मसल्स का बना होता है। और हृदय में साथियों जो भी चीजें लगी हुई है, जो भी चीज काम आती है, वो सभी साथियों किसकी होती है? वो सभी साथियों मांस की होती है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए साथियों कि हमारा हृदय जिस मांसपेशी से बना है साथियों, उस मांसपेशी का नाम क्या है, तो याद रखना साथियों उस मांसपेशी का नाम है कार्डियक मसल्स। उस मांसपेशी का नाम क्या है साथियों? Cardiac muscles. याद रखना साथियों, कार्डियो या फिर कार्डियक, अगर दोनों शब्द आपको कहीं पर भी दिखे साथियों तो समझ लेना इसका मतलब क्या है भैया, इसका मतलब है हृदय, इसका मतलब है साथियों हार्ट। बात समझ में आ गई। मान लीजिए कोई क्वेश्चन है, ये दो शब्द दिए हुए हैं साथियों और उसमें आपके ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, जैसे कि किडनी है, हृदय है, फेफड़े है, लीवर है, और आपको ये शब्द देखने को मिल रहे हैं तो साथियों समझ लेना शत प्रतिशत इनका संबंध किससे है साथियों, आपके हृदय से है। इतनी बात क्लियर है। तो मैंने ये कहा साथियों कि आपकी जीभ जिस तरीके से मांस की बनी हुई होती है, ठीक इसी तरीके से साथियों आपका हृदय भी मांस से बना हुआ होता है। यानी कि आपका हृदय एक मस्कुलर ऑर्गन है, एक मांसपेशीय अंग है। और साथियों आपका हृदय जिस मांसपेशी से बना होता है उस मांसपेशी का नाम है भैया कार्डियक मसल। अब देखिए आपसे क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा साथियों कि आपके शरीर में वह कौन सी मांसपेशी है साथियों जो सबसे व्यस्त रहती है। देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है हमारे शरीर में सबसे व्यस्त मांसपेशी कौन सी है? सबसे व्यस्त मांसपेशी कौन सी है? तो कौन सी है साथियों? ये है भैया कार्डियक। कौन सी है? कार्डियक है। याद रखना साथियों, लगभग हमारे शरीर में छह सौ उनतालीस मांसपेशियां पाई जाती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे साथियों कि भैया सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी है, तो मेसेटर है साथियों जीभ की। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सबसे सक्रिय मांसपेशी कौन सी है, तो साथियों आयरिस है आपकी आंख की। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे साथियों कि सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी है, तो ग्लूटियस मांस ग्लूटियस मैक्सिमस साथियों सबसे बड़ी मांसपेशी है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे साथियों कि सबसे छोटी मांसपेशी कौन सी है, तो याद रखना साथियों स्टेपेडियस है साथियों सबसे छोटी मांसपेशी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी है साथियों, तो साइटोरियस है। अगर आपको सभी साथियों मांसपेशियों के बारे में जानना है, हड्डियों के बारे में जानना है, उपास्थियों के बारे में जानना है साथियों, तो आप कंकाल तंत्र पढ़ सकते हो। मैंने आपको कंकाल तंत्र वाला चैप्टर पढ़ा रखा है, आप जाइए चैनल पर चेकआउट करिए, इन सभी चीज़ों को आप बहुत अच्छे से समझ पाओगे साथियों। मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है। बात क्लियर है? तो इतनी बात आपको क्लियर हुई कि भैया हृदय हमारा जिस मांसपेशी से बना हुआ होता है गाइज, उस मांसपेशी को क्या कहा जाता है? कार्डियक कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा साथियों कि हमारे शरीर में सबसे व्यस्त मांसपेशी कौन सी है, तो भैया कार्डियक है। बोलो, इतनी बात क्लियर है? हम्म, ओके। अब देखिए साथियों, अगली बात करते हैं, इसके वेट की बात करते हैं, वजन की बात करते हैं। कोई मुझे बताएगा साथियों कि भैया हमारे हृदय का जो भार है साथियों वो कितना होता है? जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए साथियों, हमारे हृदय का जो औसतन भार होता है गाइज वो होता है भैया 300 केजी। औसतन लिख सकता हूं, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एक व्यस्क लड़के का, लड़के का या पुरुष का या मेल का कि हृदय का भार कितना होता है, तो गाइज आप क्या दोगे कि भैया 280 से लेकर के 340 तक बता सकते हो। ये ग्राम है साथियों, सॉरी केजी नहीं है, केजी नहीं है साथियों, केजी का मतलब हो गया किलो। और ब्लू व्हेल होती है ना साथियों, ब्लू व्हेल मछली, उसको होता है साथियों 300 केजी के आसपास, तो ये ग्राम है, ग्राम में होता है साथियों हमारे हृदय का भार। तो अगर आपसे लड़के का भार पूछा जाए तो 280 से लेकर के आप 340 ग्राम के बीच में बता सकते हो। अगर आप एक वयस्क लड़की के बारे में बात करें साथियों तो थोड़ा कम होता है, सब चीज लड़कियों में कम होती है साथियों हमारे लड़कों से। बात क्लियर है? तो लड़कियों का कितना होता है, 250 से लेकर के 280 ग्राम होता है।
इतनी बात क्लियर है। और अगर साथियों मैं बात करूं कि भैया एक छोटा बच्चा जो एक से दो माह का है, छोटा बच्चा जो एक से दो माह का है उसके हृदय का भार कितना होगा साथियों? तो आप एवरेजन 20 से 25 ग्राम बता सकते हो, 20 से 25 ग्राम। बोलो, इतनी बात क्लियर है जी भैया? स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम आगे बढ़ सके। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट, ओके आगे चलते हैं। हाँ, एक बार और रिवीजन करवा दूं ताकि आपको एक एक क्वेश्चन फिर दोबारा से याद हो जाए। देखिए मैं पहला क्वेश्चन पूछता हूं गाइज आपसे कि भैया circulatory system का अध्ययन यानी कि परिसंचरण तंत्र का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है गाइज उस शाखा का नाम क्या है? तो भैया आप क्या आंसर दोगे? एंजियोलॉजी। एंजियोलॉजी का जनक कौन है? तो विलियम हार्वे, कल की क्लास में हमने बताया था। ओके, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं साथियों कि भैया मानव हृदय का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करते हैं उस शाखा को क्या कहा जाता है? तो गाइज उस शाखा को कहा जाता है कार्डियोलॉजी। बात क्लियर है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं साथियों कि मानव हृदय का जो डॉक्टर होता है या फिर जो विशेषज्ञ होता है <clears throat> सॉरी, उस डॉक्टर को क्या कहा जाता है, उस विशेषज्ञ को क्या कहा जाता है? तो भैया कहा जाता है कार्डियोलॉजिस्ट। फिर साथियों मैंने आपको दो शब्दों के बारे में बताया था साथियों कि अगर कार्डियो या कार्डियक अगर आपको कहीं पर भी दिखे साथियों तो इसका सीधा सा मतलब किससे है? आपके हृदय से है, आपके हार्ट से है। इतनी बात क्लियर है। फिर मैंने आपको बताया था साथियों कि आपके हृदय का आकार कैसा होता है। तो गाइज आपके हृदय का आकार होता है बंद मुट्ठी के समान। बात क्लियर है, इतनी बात याद है? ओके। फिर मैंने आपको बताया था साथियों कि आपकी जीभ जिस तरीके से मांस की बनी हुई होती है ठीक उसी तरीके से जो आपका हृदय है साथियों वो भी भैया मांस का बना हुआ होता है, मसल्स का बना हुआ होता है, मांसपेशियों का बना हुआ होता है। हमारे हृदय में साथियों जो भी चीज़ लगी हुई है साथियों सभी मांस की बनी हुई होती है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाए साथियों कि हमारा हृदय किस मांसपेशी से बना होता है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा साथियों? कार्डियक मसल से बना हुआ है। इतनी बात क्लियर है। यही क्वेश्चन साथियों अगर आपसे घुमा फिरा कर एग्जामिनर पूछेगा तो किस तरीके से पूछा जा सकता है? तो इस तरीके से पूछा जा सकता है साथियों कि हमारे शरीर की सबसे व्यस्त मांसपेशी कौन सी है, क्योंकि साथियों आपका हृदय है वो दिन भर धड़कता रहता है। जिस दिन आपका हृदय की धड़कन समाप्त हो गई साथियों उस दिन समझ लेना कि आपकी जिंदगी भी समाप्त हो गई।
अगर हृदय की धड़कन चल रही है साथियों तो समझ लेना भैया हम भी चल रहे हैं। जिस दिन अगर ये खत्म हो गया तो हम भी कट लेंगे। क्यों कट लेंगे, इसके पीछे की सच्चाई क्या है, इसके पीछे का रीजन क्या है साथियों, तो समय के साथ आपको जिस तरीके से आप धीरे धीरे चैप्टर पढ़ोगे उस तरीके से आपको एक एक चीज के बारे में पता चल जाएगा। तो सबसे व्यस्त मांसपेशी कौन सी है? कार्डियक है। इतनी बात क्लियर है। फिर साथियों हमने बात की थी वेट की, यानी कि वजन की, कि हमारे हृदय का औसतन भार कितना होता है। अगर आपसे कोई कोई क्वेश्चन पूछे साथियों कि आपके हृदय का औसतन भार कितना होता है, जैसे कि किडनी के बारे में पूछा जा सकता है कि भैया आपके किडनी का भार कितना होता है, तो आप कहोगे भैया कि 170 ग्राम की एक किडनी होती है और सत्रह दूनी चौंतीस यानी कि 340 ग्राम की आपकी दोनों किडनियाँ होती है। बात क्लियर है। ठीक इसी तरीके से साथियों अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि आपका जो हृदय है इस हृदय का औसतन भार कितना होता है, तो गाइज आप क्या बताओगे कि भैया हमारे हृदय का औसतन भार होता है 300 ग्राम। सॉरी मैंने पहले केजी लिख दिया था, ब्लू व्हेल का होता है साथियों 300 किलो का। बात क्लियर है, ओके। और देखिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए साथियों कि भैया जो वयस्क लड़का होता है उसके हृदय का औसतन भार कितना होता है, औसतन नहीं तो आप कह सकते हो कि उसका भार कितना होता है, तो औसतन मान लीजिए तो आप कह सकते हो कि 280 से लेकर के 340 ग्राम के बीच होता है। अगर लड़की के बारे में बात करें थोड़ा कम होता है, 250 से 280 मान लीजिए। अगर छोटे बच्चे की बात करें साथियों तो छोटे बच्चे जो 1 से 2 माह का है, जिसने अभी अभी जन्म लिया है साथियों, उसके हृदय का औसतन भार होता है 20 से 25 ग्राम। बोलो इतनी बात क्लियर है। स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया भैया स्क्रीनशॉट, ओके मिटा दो, ओके ठीक है भाई। और समझते हैं साथियों हमारे हृदय के बारे में। बोलो क्या आपको बातें समझ में आ रही है मेरे द्वारा बताई हुई? अगर आपको अच्छा लग रहा है साथियों मेरे द्वारा पढ़ाई हुई कहानी, बताई हुई कहानी, तो भैया वीडियो को लाइक कर दो। अब बात करते हैं साथियों कि भैया आपका हृदय कहाँ उपस्थित होता है, आपके हृदय की लोकेशन क्या है। ठीक है भैया, लोकेशन जानते हैं, क्या जानते हैं? लोकेशन। याद रखना साथियों, साइंस में इस तरफ का जो भाग होता है वो तो होता है दायां, और इस तरफ का जो भाग होता है साथियों वो होता है बायां। ये देखिए, अगर मैं इस तरीके से खड़ा हूं तो ये वाला भाग है साथियों हमारा बायां और ये वाला भाग है दायां। इतनी बात क्लियर है? ओके, चलो ठीक है, आपको ये तो याद होगा आपको सभी को। अब बात करते हैं, आपने बहुत बार सुना होगा, अपन यहाँ हाथ लगाते हैं साथियों धड़कन की आवाज आती है, आती है ना? आती है नहीं आती? आती है नहीं आती भैया? आती है। तो देखिए कहाँ पे होता है हमारा हृदय। अब समझते हैं, आपकी जो स्किन हटाओगे साथियों तो आपको पसलियाँ दिखाई देगी। क्या दिखाई देगी? पसलियाँ। आपकी रिब्स दिखाई देगी, आपकी पसलियाँ दिखाई देगी। गाइस ये पसलियाँ होती है, ये पेयर में होती है और 12 पेयर होती है, यानी कि 12 जोड़ी होती है। अगर साथियों मैं नंबर की बात करूं तो नंबर होता है साथियों 24, यानी कि आपके शरीर में साथियों 24 पसलियां होती है। ये जोड़े में होती है, 12 जोड़ी होती है, कुछ इधर लगी हुई होती है, कुछ इधर लगी हुई होती है, यानी कि 12 जोड़ी होती है। 12 जोड़ी कहने का मतलब 12 इधर और 12 इधर। बात क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई? देखिए किस तरीके से आपका पसली पिंजरा होता है, मैंने आपको कंकाल तंत्र वाले चैप्टर में पढ़ाया था कि जो पसली पिंजरा होता है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पसली पिंजरा किस किस से बना होता है। तो गाइज पसली पिंजरा बना होता है पसलियों से। एक होती है सीने की अस्थि जिसे आप स्टर्नम कहते हो, और एक होती है साथियों रीढ़ की हड्डी। तो रीढ़ की हड्डी हमारे यहाँ पर पीछे की तरफ होती है, आपको दिखाई दे रही होगी, यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ तक नीचे तक जाती रहती है। पसली है ये वाली है, और साथियों बीच वाली जो अस्थि है साथियों ये है सीने की अस्थि, इसे कहा जाता है स्टर्नम। जो पसली पिंजरा होता है साथियों, पसली पिंजरा में हमारा हृदय और फेफड़ा सुरक्षित रहता है, ये मैंने आपको कंकाल तंत्र में बताया था। इतनी बात क्लियर है? ओके। देखिए अब ये बात आपको समझ में आ गई है साथियों, तो मैं कुछ लाइन लिख रहा हूं, उसके बाद मैं साथियों उसका मतलब समझेंगे। मैं लिख रहा हूं साथियों कि हमारा हृदय बाईं ओर पसलियों के नीचे दो से छह नंबर की पसली के नीचे सुरक्षित रहता है। इसका मतलब क्या है साथियों समझिए, जैसे ही आप आगे से स्किन हटाओगे साथियों तो हमारे बाईं ओर यानी कि इस तरफ दो नंबर से लेकर के छह नंबर तक की जो पसली है आपकी, मैंने कहा था ये है आपका स्टर्नम यानी कि सीने की अस्थि, ये मान लीजिए। अब साथियों मैंने कहा कि पसलियां जोड़े में उपस्थित होती है, बारह जोड़ी होती है। तो साथियों कुछ इस तरीके से आपकी पसली होती है, चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दो आपको दिखाई नहीं देती, कुछ इस तरीके से होती है, ठीक ऐसे ही होती है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। जब आप थ्री डी में देखोगे साथियों तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगी, कुछ इस तरीके से आपकी पसली होती है। तो साथियों ये दूसरे नंबर की जो पसली है दो तीन चार पाँच छः, और ये छठे नंबर की जो पसली है साथियों, इस दूसरे और छठे नंबर की पसलियों के बीच में साथियों यहाँ पर आपका हृदय उपस्थित होता है। और पीछे की तरफ साथियों ये जो पसलियां है ये भैया रीढ़ की हड्डी से जुड़ी हुई होती है। तो क्या पहला पॉइंट आपको समझ में आया या नहीं आया कि हमारा हृदय है साथियों वो बाएं ओर पसलियों के नीचे यानी कि दो नंबर से लेकर के छह नंबर की पसलियों के नीचे साथियों सुरक्षित रहता है या फिर स्थित होता है। बोलो इतनी बात क्लियर है? ओके भैया, आ गया समझ में, ठीक है मेरे भाई। दूसरी बात देखिए, आपके जो फेफड़े होते हैं साथियों वो किस तरीके से होते हैं, आपने देखा होगा श्वसन तंत्र वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। कुछ इस तरीके से फेफड़े होते हैं आपके। ये है साथियों दायां फेफड़ा और ये है आपका बायां फेफड़ा। दायां फेफड़ा साथियों थोड़ा बड़ा होता है, बायां फेफड़ा थोड़ा छोटा होता है, क्योंकि साथियों यहाँ पर एक गड्ढा पाया जाता है, यहाँ पर इस जगह पर, इस गड्ढे में साथियों आपका हृदय उपस्थित होता है थोड़ा बाईं ओर, और बीच में साथियों ये उनके ऊपर क्या पाई जाती है, ये पाई जाती है साथियों स्टर्नम या सीने की अस्थि। तो याद रखना साथियों हृदय का भार कितना होता है, इस हृदय का भार होता है साथियों औसतन तीन सौ केजी।
कितना होता है? 300 केजी लगभग साथियों, सॉरी 300 केजी नहीं, बार बार मैं कंफ्यूज हो रहा हूं, सॉरी 300 ग्राम होता है। तो लगभग साथियों जो 80 ग्राम आपका हृदय है वो तो आता है साथियों स्टर्नम के नीचे, और बचा हुआ साथियों जो 220 ग्राम है साथियों ये भैया बाएं ओर होता है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। दोनों फेफड़ों के बीच में होता है साथियों, बाएं ओर अधिक होता है। आपके जो सीने की अस्थि है स्टर्नम, उसके नीचे साथियों 300 केजी में से 80 ग्राम, सॉरी 300 केजी आता है बार बार, 300 ग्राम में से साथियों 80 ग्राम, 80 ग्राम स्टर्नम के नीचे होता है। और बचा हुआ साथियों 220 ग्राम वाला जो भाग है हृदय का वो साथियों बाईं ओर स्थित होता है। तो क्या इसी बात को अगर मैं दूसरा पॉइंट बनाकर लिखूं तो मैं ये लिख सकता हूं साथियों कि भैया हमारे फेफड़े के या फिर हमारे बाईं ओर फेफड़ों के बीच, बीच हमारा हृदय, हृदय उपस्थित होता है। हाँ बिल्कुल बात सही है साथियों, दोनों फेफड़ों के बीच में ही होता है, बाईं ओर होता है। हाँ इतना आपको ध्यान रखना है कि जो स्टर्नम है साथियों, इस स्टर्नम के नीचे होता है लगभग 80 ग्राम, फिक्स नहीं है लगभग में। और साथियों जो आपके बाईं ओर फेफड़ा है इसकी ओर होता है साथियों लगभग 220 ग्राम। बोलो समझ में आया कुछ मैं बता रहा हूं वो? ठीक है भाई आगे चलते हैं। तो दूसरा पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि भैया दोनों फेफड़ों के बीच में होता है और इसका औसतन वजन होता है 300 ग्राम, जिसमें से 80 ग्राम तो आपकी जो सीने की अस्थि है साथियों, जिसे आप स्टर्नम कहते हो, उसके नीचे होता है। और 220 ग्राम साथियों जो बाहर है, यानी कि 220 ग्राम वाला जो हिस्सा है साथियों आपके हृदय का, वो बाईं ओर स्थित होता है। हाँ, कभी-कभी क्या होता है, आ, बहुत कम केसों में आपको दाईं ओर भी दिखाई देता है, तो उनका क्या है साथियों, दाईं ओर झुक जाता है उनका हृदय। लेकिन जो मुख्यतः साथियों जो आ, केस मिलता है आपको साथियों, जो साइंस कहती है वो भैया यही कहती है। इतनी बात क्लियर है? ओके। और देखिए साथियों, अब देखिए आपका जो हृदय है साथियों वो एक गड्ढे में उपस्थित होता है। जैसे कि मैंने कहा कि भैया एक आपका ये लंग्स रहा और दूसरा आपका ये लंग्स रहा। अब फेफड़े बना दिए मैंने ऐसे ही नॉर्मल, समझ जाना कि ये दायां फेफड़ा है और ये भैया आपका बायां फेफड़ा है और ये क्या है आपका हृदय। तो साथियों हृदय आपका बाईं ओर होता है, जिस गड्ढे में उपस्थित होता है, याद रखना साथियों नोच कहा जाता है इंग्लिश में गड्ढे को, और मैंने आपको बताया था शुरुआत में कि साथियों जो कार्डियक जो शब्द यूज में लेते हैं भैया, वो लेते हैं हम किसके लिए? आपके हार्ट के लिए, आपके हृदय के लिए लेते हैं, नहीं लेते? जी हाँ साथियों, कार्डियक या कार्डियो साथियों हम हमारे हृदय के लिए ये दो शब्द यूज में लेते हैं। तो अगर साथियों मैं ये कहूँ कि भैया कार्डियक नोच में हमारा हृदय उपस्थित होता है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसको हिंदी में कहा जाता है हृदय गुहा। यानी कि आपका हृदय साथियों जिस गड्ढे में उपस्थित होता है, जिस कैविटी में, जिस गुहा में, जिस नोच में उपस्थित होता है साथियों, उसका नाम क्या है? कार्डियक नोच है। तो यही बात साथियों मैं लिख देता हूं, इस तरफ मिटा देता हूं कि भैया हमारा हृदय जो होता है वो भैया हृदय गुहा में स्थित होता है। कहाँ पे स्थित होता है साथियों? हृदय गुहा में स्थित होता है। तीसरा पॉइंट, हमारा हृदय हृदय गुहा कार्डियक नोच में स्थित होता है। बोलो भैया, तो अब आपसे अगर लोकेशन पूछे साथियों कि हमारा हृदय कहाँ उपस्थित होता है, तो आशा करता हूँ लगभग 10 से 12 मिनट हो गए साथियों लोकेशन पर चर्चा करते हुए, तो अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होगा। तो पहला पॉइंट मैंने आपको लिखाया था साथियों कि बाईं ओर होता है, और बाईं ओर कहाँ होता है साथियों? तो जैसे ही आप स्किन हटाओगे, एनाटॉमी करोगे साथियों, तो देखोगे आपके भैया आपके दूसरी और जो छठे नंबर की जो पसली है उसके नीचे साथियों आपका हृदय उपस्थित होता है। बात क्लियर है? दोनों फेफड़ों के बीच में स्थित होता है, आपको यह भी पता है। और जो इसका औसतन भार होता है वो होता है 300 ग्राम। तो 80 ग्राम तो साथियों आपकी स्टर्नम है जो सीने की अस्थि है उसके नीचे होता है, और 220 ग्राम, 220 ग्राम आपका जो हृदय होता है वो साथियों बाईं ओर स्थित होता है फेफड़े में, फेफड़े की तरफ, बाएं फेफड़े की तरफ स्थित होता है। और हमारा हृदय जिस गुहा में स्थित होता है साथियों, उस गुहा को कहा जाता है हृदय गुहा या फिर कार्डियक नोच। बताओ साथियों आपको लोकेशन समझ में आई या नहीं आई? बताओ भैया। हम्म, चलो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। ले लिया स्क्रीनशॉट, ओके। अब पढ़ेंगे साथियों कि भैया हमारा हृदय क्या कार्य करता है।
क्या सुना आपने हृदय के बारे में कि भैया हमारा हृदय क्या कार्य करता है? तो आप कहोगे साथियों कि हमारा जो हार्ट है वो भैया एक पंपिंग ऑर्गन है, यानी कि ब्लड को पंप करने का कार्य करता है। क्या होता है साथियों ब्लड को पंप करना, इसके बारे में डिटेल में समझते हैं। देखिए भैया, अब समझते हैं हमारे हृदय का कार्य। कार्य आप सभी को पता है कि हमारा हृदय जो होता है साथियों वो एक पंपिंग ऑर्गन है, यानी कि ब्लड को पंप करने का कार्य करता है। ब्लड को पंप करने का कार्य करता है। क्या होता है साथियों ब्लड को पंप करना? देखिए अभी आपको ज़्यादा माइंड पर प्रेशर नहीं डालना है, बस छोटी सी बात है उसको समझना है। मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि हमारे हृदय का जो आकार है साथियों वो भैया बंद मुट्ठी के समान होता है। अगर आप डायग्राम बनाओगे साथियों तो कुछ इस तरीके से आपका हृदय बनेगा। आपने सुन रखा होगा साथियों कि हमारा हृदय है वो चार कक्षीय हृदय होता है, ठीक है। और ये भी मैंने आपको बताया था साथियों कि हमारा हृदय पूरा मांस का बना हुआ होता है, यानी कि मस्कुलर ऑर्गन है, मांसपेशियों का बना हुआ होता है। देखिए हमारे हृदय में एक मांसपेशी कुछ इस तरीके से निकली रहती है और एक मांसपेशी साथियों कुछ इस तरीके से निकली हुई रहती है, यानी कि वो मांसपेशी जो आपके हृदय को इन चार कक्षकों में डिवाइड करती है उस मांसपेशी का नाम क्या है साथियों? तो भैया इस मांसपेशी का नाम है सेप्टम। क्या नाम है साथियों? सेप्टम है। इतनी बात क्लियर है? ओके भैया। अब देखिए हमारे शरीर में साथियों अशुद्ध रक्त भी होता है और शुद्ध रक्त भी होता है। अब ये अशुद्ध रक्त क्या होता है और शुद्ध रक्त क्या होता है इसके बारे में डिटेल में समझाऊंगा। फिलहाल आपको इतना याद रखना है कि शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो, और अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें साथियों कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो। बात क्लियर है? दोबारा समझाऊं? ओके। शुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो, और अशुद्ध रक्त ऐसा रक्त होता है साथियों जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो। यानी कि हमारे शरीर में साथियों दो प्रकार का ब्लड पाया जाता है, अशुद्ध रक्त भी होता है और शुद्ध रक्त भी होता है।
आपके हृदय जो है साथियों, इन हृदयों के चैम्बरों में भी साथियों होता है ऐसा, दो प्रकार का ब्लड होता है, शुद्ध रक्त भी होता है, अशुद्ध रक्त होता है, उसके बारे में बाद में जानेंगे। फिलहाल आपको इतना ध्यान रखना है कि हमारे शरीर में दो प्रकार का ब्लड होता है, शुद्ध और अशुद्ध। शुद्ध क्या होता है? ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो, और अशुद्ध ब्लड क्या होता है जिसमें साथियों कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो। अब देखिए, ये है आपके शरीर के अंग यानी कि ऑर्गन। अंगों के पास से साथियों अशुद्ध रक्त कहाँ आता है? अशुद्ध रक्त कहाँ आता है? आपके हृदय के पास आता है। फिर वापस साथियों आपके हृदय से ये रक्त कहाँ चला जाता है? आपके लंग्स के पास चला जाता है, आपके फेफड़ों के पास चला जाता है साथियों ये अशुद्ध रक्त। और आप सभी को पता है साथियों जो लंग्स होते हैं, हमारे जो फेफड़े होते हैं, वो भैया ब्लड प्यूरिफिकेशन का काम करते हैं। ब्लड प्यूरिफिकेशन यानी कि ब्लड का शुद्धिकरण करने का कार्य करते हैं। फेफड़ों का एक ही काम है साथियों, हमारे फेफड़ों में जो ब्लड है साथियों, उस ब्लड में से कार्बन डाइऑक्साइड को भगाना और उसमें साथियों ऑक्सीजन डालना। मैंने क्या कहा साथियों कि हमारे फेफड़ों का एक ही काम है, हमारे फेफड़े में उपस्थित जो ब्लड है साथियों, उस ब्लड में से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर भगाना और ऑक्सीजन को अंदर डालना, यही क्या कहलाता है साथियों, ब्लड प्यूरिफिकेशन कहलाता है, ब्लड का शुद्धिकरण कहलाता है। क्योंकि मैंने आपको बताया था शुद्ध ब्लड ऐसा ब्लड होता है जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो, और अशुद्ध ब्लड ऐसा ब्लड होता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा अधिक हो। तो साथियों फेफड़े क्या करते हैं, जो ब्लड है साथियों उस ब्लड में से कार्बन डाइऑक्साइड गैस को तो भगा देते हैं, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस का जो अमाउंट है साथियों, प्रतिशत है जो, तो कम हो जाता है, और ऑक्सीजन गैस को अंदर डालते हैं, यानी कि ऑक्सीजन गैस की मात्रा बढ़ जाती है। तो अगर ब्लड में ऑक्सीजन गैस की मात्रा बढ़ेगी तो यही तो मैंने कहा था, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन गैस की मात्रा अधिक हो साथियों, ऐसे ब्लड को कहा जाता है pure blood, oxygenated blood, oxygen युक्त ब्लड, शुद्ध ब्लड, शुद्ध रक्त। बात क्लियर है, समझेंगे क्या होता है क्या नहीं होता। फिलहाल आपको इतना ध्यान रखना है कि हमारे फेफड़े क्या करते हैं, फेफड़ों में जो ब्लड होता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर भगा देते हैं साथियों और ऑक्सीजन गैस को अंदर डाल देते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ साथियों कि हमारा जो फेफड़ा है वो ब्लड को शुद्ध करने का कार्य करता है, ब्लड प्यूरिफिकेशन का कार्य करता है। एक शब्द और है साथियों, इससे मिलता जुलता ही ब्लड प्यूरिफिकेशन से ब्लड फिल्ट्रेशन। याद रखना, ब्लड को छानने का कार्य कौन करता है साथियों, आपकी किडनी करती है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि ब्लड प्यूरिफिकेशन कौन करता है तो लंग्स करते हैं, और ब्लड फिल्ट्रेशन कौन करता है तो आपकी किडनी करती है। इतनी बात क्लियर, ओके। तो लंग्स क्या करेंगे साथियों, ब्लड को शुद्ध करेंगे। अब ब्लड को साथियों लंग्स ने शुद्ध कर दिया, तो अब ये शुद्ध रक्त साथियों वापस कहाँ जाएगा? ये भैया आपके हृदय के पास जाएगा। ओके भैया, आपके हृदय के पास साथियों ये जो शुद्ध रक्त है ये आ गया। और वापस साथियों हृदय से ये शुद्ध रक्त कहाँ पे जाएगा? तो भैया आपके शरीर के ऑर्गन्स के पास जाएगा। आपके शरीर के विभिन्न अंगों से साथियों अशुद्ध रक्त को लाना हृदय तक, हृदय से अशुद्ध रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाना और फेफड़ों से शुद्ध रक्त को वापस हृदय तक लाना और वापस साथियों आपके हृदय से शुद्ध रक्त को आपके अंगों तक पहुंचाना, ये सारी प्रोसेस साथियों क्या कहलाता है? ब्लड को पंप करना कहलाता है। ये होता है साथियों एक्चुअली में ब्लड को पंप करना। तो अगर कोई आपसे क्वेश्चन पूछे कि हमारा हृदय क्या काम करता है, तो हमारा हृदय एक पंपिंग ऑर्गन है साथियों, ब्लड को पंप करने का कार्य करता है। बात क्लियर है? हमारे शरीर के विभिन्न ऑर्गन से, विभिन्न अंगों से साथियों अशुद्ध रक्त को हृदय तक लाता है, हृदय तक आता है। हृदय से साथियों अशुद्ध रक्त कहाँ जाता है भैया? आपके फेफड़ों तक जाता है। फेफड़े क्या करते हैं? अशुद्ध रक्त को शुद्ध रक्त में कन्वर्ट करते हैं। फिर वापस फेफड़ों से ये जो शुद्ध रक्त है साथियों ये हमारे हृदय तक आता है और वापस साथियों हृदय से ये शुद्ध रक्त कहाँ जाता है? आपके शरीर के विभिन्न अंगों तक जाता है। ये सारी प्रोसेस साथियों लगातार चलती रहती है हमारे शरीर में। ये कार्य ही साथियों क्या कहलाता है? ब्लड को पंप करना कहलाता है। बोलो, इतनी बात क्लियर है? हम्म, ओके। दूसरा कार्य यह है साथियों कि जब ब्लड पंप करता है, कहने का मतलब आपके हृदय में दो प्रकार की प्रोसेस होती है। आपका हृदय फैलता भी है और सिकुड़ता भी है। फैलेगा तब तो साथियों हमारे हृदय में ब्लड आएगा और सिकुड़ेगा साथियों तो आपके हृदय से ब्लड बाहर चला जाएगा। तो फैलता है, सिकुड़ता है। आपने साथियों यूट्यूब पे वीडियो देखी होगी, उसमें देखना साथियों यूट्यूब पर सर्च करके, तो आपके फेफड़े कभी फैलता है, कभी सिकुड़ता है, कभी फैलता है, कभी सिकुड़ता है। इस तरह की प्रोसेस लगातार चलती रहती है साथियों, जिससे क्या होता है कि ब्लड जो आपका रक्त है साथियों उसमें प्रेशर भी क्रिएट होता है, दबाव मिलता है, जिससे साथियों वो आपके पूरे शरीर में घूमता रहता है ब्लड। तो दूसरा कार्य आप ये भी कह सकते हो कि भैया ब्लड को प्रेशर मिलता है या दाब मिलती है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछे साथियों कि आपके हृदय का कार्य क्या है, तो आप आशा करता हूं बता पाओगे। तो लगभग 45 मिनट से ऊपर की क्लास हो चुकी है साथियों, और आज हम यहीं तक रखते हैं। एक एक क्लास लेना साथियों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत ही मज़ा आएगा साथियों क्लासों में, क्योंकि एक एक चीज़ साथियों मैं इस तरीके से बहुत आसानी से समझाता हुआ चलूँगा।
फिर साथियों शुरुआत की तीन चार क्लासों को साथियों मैं मिला करके एक डेढ़ घंटे की एक क्लास रखूंगा साथियों, जिसमें मैं आपको पूरे हृदय के बारे में बताऊंगा कि आपका हृदय किस तरीके से कार्य करता है, तब जा करके आपको समझ में आएगा। नहीं तो आप चाहते हो कि एक क्लास आप देख ली भैया, कल की छोड़ देंगे, परसों के दिन की देख लेंगे और अपन को हृदय की जो कार्यविधि है वो समझ में आ जाएगी। तो दोस्तों ऐसा नहीं होगा, आपको एक एक क्लास देखनी पड़ेगी। मैं तो आपसे यही कहता हूं कि जाइए, शुरुआत की जो क्लास है साथियों, थोड़ा इंट्रोडक्शन है, थोड़ा आपको कठिन लगेगा, लेकिन मैंने जिस तरीके से समझाया है मुझे पूरा विश्वास है कि आपको शत प्रतिशत समझ में आएगा। बट शर्त मेरी ये है कि भैया आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी चीज़ को सीखने के लिए साथियों आपके पास धैर्य होना चाहिए। अगर धैर्य नहीं है तो गाइज आप उस चीज़ को नहीं सीख सकते, आप उस चीज़ को नहीं पा सकते। कहते हैं ना साथियों कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, तो गाइज आपको टाइम तो देना ही पड़ेगा मुझे। अगर टाइम दोगे साथियों तो मैं विश्वास दिलाता हूं साथियों आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो लेते हैं आपसे आज की विद्या, मिलते हैं कल। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।